हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज की क्लास में डिस्कस करते हैं एमसीक्यूज। एमसीक्यूज भी कहां से? Class nine subject English main reader book Beehive और बीहाइव से आपको बतलाएंगे अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड, सच्चाई में, वास्तव में एक सुंदर दिमाग। ये स्टोरी है अल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में, जो महान साइंटिस्ट थे, ग्रेट साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे, और उनका अपना रुतबा एक है विज्ञान के क्षेत्र में, अपना एक स्थान है। उनके बारे में देखिए, जैसे हम स्टोरीज डिस्कस करते हैं तो ऐसे कोई अगर हम बात करें कनेक्टिविटी की, तो इस तरीके से इस लेसन में आपको ऐसी कोई कनेक्टिविटी नहीं मिलती है। और हमने भी अब ये डिसाइड करना पड़ा इनफैक्ट, क्योंकि एक लेसन के लिए हम एक वीडियो बनाते हैं एमसीक्यूज के लिए, हमें कंपेल कर दिया गया, इतना सारा हमें डेटा मिला, इतने सारे फैक्ट्स और इंफॉर्मेशन हमें यहां पर मिली हैं कि हमने डिसाइड किया कि हम अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड जो नाइन्थ क्लास का लेसन है, इसकी टू वॉल्यूम्स बनाकर आपके अपने channel just fun with English with Ashok Kumar and Sujata पर अपलोड करेंगे। मैं फिर कह रहा हूं कि हमें ऐसा करना पड़ा क्योंकि डेटा और जो फैक्ट्स हैं वो इतने ज्यादा हैं और स्टूडेंट्स काफी कंफ्यूज होते हैं। तो दो बातें आपको बतला दें, एक तो वॉल्यूम वन का जो लिंक है वो वॉल्यूम टू के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, वॉल्यूम टू का जो लिंक है वो वॉल्यूम वन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। साथ में जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ही आपको दोनों ही वॉल्यूम्स के जो पीडीएफ बनेंगी उनके लिंक्स भी आपको मिल जाएंगे। अब देखिए, हमने थोड़ा सा ये जो बहुत सारे फैक्ट्स हैं, बच्चे कंफ्यूज होते रहते हैं, उनको एक तरीके से एक सीक्वेंस में अरेंज करने की कोशिश की है। ये सारे कोई नई बात हम आपको नहीं बतलाने वाले, सारी ये चीजें बुक्स में भरी पड़ी हैं, लिखी पड़ी हैं, आज तक बच्चे खूब पढ़ते रहे हैं, लेकिन समझ में नहीं आता, कंफ्यूज होते हैं, बार बार भूलते हैं, इसलिए हमने एक सीक्वेंस प्रिपेयर करने की यहां पर कोशिश की है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं अल्बर्ट आइंस्टाइन का जो बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ बोलते हैं ना, जन्म तिथि, वो है मार्च फोर्टीन एटीन सेवेंटी नाइन, चौदह मार्च अठारह सौ उनासी। अब बर्थ कहां हुआ? जर्मनी में हुआ। जगह की बात की जाती है तो जर्मन सिटी ऑफ उल्म में उनका बर्थ हुआ, German city of Ulm.
अल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ में जो दिक्कत आई वो ये थी कि वो ज्यादा अपने जो जैसे आपके दोस्त होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, उनके साथ में वो ज्यादा नहीं खेला करते थे, अपनी धुन में वो मस्त रहते थे और ज्यादातर जब वो खेलते तो मैकेनिकल टॉयज के साथ में, मशीनी खिलौने के साथ में वो खेला करते थे। उनके जो फ्रेंड्स हैं, उनके जो साथ के जो बच्चे हैं, वो उनको ब्रदर बोरिंग कहकर बुलाते थे। क्या बुलाते थे? Brother boring. बड़ी लेट इन्होंने बोलना शुरू किया, बहुत लेट उन्होंने बोलना शुरू किया और जब बोलना शुरू किया तो एक प्रॉब्लम उनको और आई। He used to utter a word twice. एक वर्ड को दो बार दोहराने की उनकी आदत थी। जब बोलना शुरू किया, बड़ी लेट तो बोलना सीखा और जब सीखा तो he used to utter a word twice, एक ही वर्ड को, एक ही शब्द को दो बार दोहराने की उनको आदत पड़ गई। थोड़ा आगे और बढ़ते हैं। उन्होंने वायलिन प्ले करना सीखा। वायलिन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, वायलिन प्ले करना सीखा at the age of six. When he was six years old, जब छह साल के वो बच्चे थे तो उन्होंने वायलिन बजाना सीखा। उसके बाद में उन्होंने हाई स्कूल में एडमिशन लिया, म्यूनिख में एडमिशन लिया, M U N I C H, Munich में उन्होंने एडमिशन लिया, हाई स्कूल में एडमिशन लिया और वहां पर वो बहुत ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस करते थे, क्योंकि जहां तक देखिए जो पास्ट इंसिडेंट्स हैं, फैक्ट्स हैं, डेट्स हैं, वो उन्हें लर्न करना अच्छा नहीं लगता था। स्कूल का स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन अच्छा नहीं लगता था, तो ज्यादातर उनके जो टीचर्स हैं वो उनसे इरिटेट होके रहते थे, उनसे एनॉयड होकर रहते थे, चिढ़ जाते थे उनके टीचर्स। हालांकि उनके जो मेन सब्जेक्ट्स की बात की जाए तो he was gifted in mathematics and at the same time he was very much interested in physics. गणित में तो ऐसा था कि जैसे भगवान ने ही कोई उनको गिफ्ट के रूप में गणित को सीखने, समझने या सॉल्व करने की कोई विशेष शक्ति दे रखी हो, तो he was gifted in mathematics. और फिजिक्स की बात की जाए तो मैथमेटिक्स के बाद उनका जो जिस सब्जेक्ट में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था वो था फिजिक्स। तो फिजिक्स में उन्होंने बहुत ज्यादा उनका इंटरेस्ट था। अब वो कुल मिलाकर स्कूल से अपना पीछा छुड़ाना चाहते थे and after a long decision और sorry after a long discussion it was decided that He ultimately joined Zurich Zurich University, Z U R I C H, Zurich University में उन्होंने एडमिशन ले लिया। He went to Switzerland, Switzerland वो जाते हैं, ज्यूरिख यूनिवर्सिटी में उन्होंने एडमिशन लिया और वहां पर उनकी जो मुलाकात है वो मिलेवा मैरिक नाम की एक लड़की से होती है। She was a young Serb Serbia, S E R B I A, Serbia country की वो रहने वाली थी। अच्छी आप कह सकते हैं एक स्टूडेंट के तौर पर वो भी जानी जाती थी, काफी इंटेलिजेंट थी। और भी कुछ पर्सनल सी इंफॉर्मेशन हैं वो ज्यादा शेयर हम नहीं करना चाहेंगे यहां पर, बट ज्यूरिख यूनिवर्सिटी में अल्बर्ट आइंस्टीन की जो मुलाकात है, अल्बर्ट आइंस्टीन की वो मुलाकात मिलेवा मैरिक से होती है। और अल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में और देखिए आप कि जब वो स्कूल में पढ़ रहे थे म्यूनिक में, म्यूनिक में तो उन्होंने स्कूल छोड़ा। He left school at the age of fifteen. He left school when he was fifteen years old. पंद्रह साल के जब वो हुए तो उन्होंने स्कूल अपना छोड़ दिया। स्कूल कहां पर था? हाई स्कूल जो उन्होंने पास किया, वो पढ़ाई की, वो म्यूनिक में था। देखिए हमने आपको बतलाया है जो अल्बर्ट आइंस्टीन है उनकी डेट ऑफ बर्थ हो गई fourteenth of March eighteen seventy nine. Violin बजाना सीखा सिक्स इयर्स की एज में। फिर स्कूल से पढ़ना, he left school at the age of fifteen, school छोड़ दिया पंद्रह साल की एज में। और ग्रेजुएशन उन्होंने जो है ज्यूरिख यूनिवर्सिटी से की, वो की ईयर है नाइनटीन हंड्रेड, सन उन्नीस सौ में, जब वो इक्कीस साल के हुए, जब वो पूरे इक्कीस साल के हो जाते हैं सन उन्नीस सौ में, तो उन्होंने ग्रेजुएशन ज्यूरिख यूनिवर्सिटी से की। वहां पर उनकी मुलाकात मिलेवा मैरिक से होती है। अब देखिए और थोड़ी सीक्वेंस आपको समझाते हैं कि उन्होंने जो है नाइनटीन हंड्रेड टू में, उन्नीस सौ दो में एक टेक्निकल एक्सपर्ट के तौर पर पेटेंट ऑफिस जो Bern, B U R N, Bern नामक जगह पर था, पेटेंट ऑफिस में जॉब उन्होंने अपनी फर्स्ट जॉब जो है वो ज्वाइन की नाइनटीन हंड्रेड टू में। पेटेंट ऑफिस में टेक्निकल एक्सपर्ट की उनकी पोस्ट थी। अब पेटेंट ऑफिस में उनको क्या करना होता था? He used to assess other people's discoveries. उन्हें दूसरे लोगों की जो डिस्कवरीज होती थी, खोज की हुई होती थी दूसरे लोगों ने, उनको एसेस करना होता था कि वास्तव में ये खोज उसी व्यक्ति ने की है या नहीं है, और उसके बाद में उस पर्सन के नेम से उस डिस्कवरी को पेटेंट कर दिया जाता है। जैसे आपके बिजनेस आप करते हैं तो ट्रेडमार्क्स होते हैं, उसी तरीके से इन्वेंशंस और डिस्कवरीज के मामले में आपको पेटेंट करवाना होता है। तो पेटेंट ऑफिस में जो बर्न में था, उन्नीस सौ दो में फर्स्ट जॉब टेक्निकल एक्सपर्ट के तौर पर उन्होंने करनी शुरू की। फिर उनकी जो मैरिज है मिलेवा मैरिक मिलेवा मैरिक से, वो नाइनटीन हंड्रेड थ्री में हुई। उन्नीस सौ तीन में मिलेवा मैरिक से उन्होंने शादी कर ली। फिर नाइनटीन हंड्रेड फाइव में, उन्नीस सौ पांच में he gave the special theory of relativity, special theory of relativity. और स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी के अंदर यह बतलाया गया कि the extent to which the light from the fixed stars would be deflected through the sun's gravitational force. सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल से जो फिक्स्ड स्टार्स हैं, फिक्स्ड या निश्चित जो तारे हैं, उनसे किस एक्सटेंट तक, किस हद तक लाइट डिफ्लेक्ट होगी, ये उन्होंने एडवांस में कैलकुलेट करके बतला दिया था। स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी उन्नीस सौ पांच में उन्होंने बतलाया था। क्या बतलाया था? The extent to which the light from the fixed stars would be deflected through the sun's gravitational force. के सन के जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसके अंदर से, उसमें से किस एक्सटेंट तक जो फिक्स्ड स्टार्स की जो लाइट है वो डिफ्लेक्ट होगी, ये उन्होंने बतलाया था। तो स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ पाँच में ये बतलाई गई है। और इसी तरीके से साथ में ही आप लर्न कर लेंगे। फिर उन्होंने जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी भी दी थी, वो नाइनटीन पंद्रह में दी थी। स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी उन्नीस सौ पाँच और जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह में दी जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी। अब एक कदम और आगे बढ़ते हैं तो नाइनटीन नाइनटीन आ जाता है। नाइनटीन नाइनटीन उन्नीस सौ उन्नीस में उनका जो है डिवोर्स हो जाता है, तलाक हो जाता है मिलेवा मैरिक के साथ में। नाइनटीन नाइनटीन में, उन्नीस सौ उन्नीस में मिलेवा मैरिक के साथ उनका डिवोर्स हो जाता है, तलाक हो जाता है। और फिर he got Nobel Prize for physics in nineteen twenty one. उन्नीस सौ इक्कीस में फिजिक्स के क्षेत्र में उनको नोबेल प्राइज दिया जाता है, नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स।
अब बात करते हैं नाइनटीन थर्टी थ्री की। देखिए सीक्वेंस में हम चलते आ रहे हैं, एक बार फिर भी आपके साथ फटाफट हम रिपीट भी करते हैं कि ध्यान से आप नोट करते जाएं। नाइनटीन थर्टी थ्री, उन्नीस सौ तैंतीस की हम बात करते हैं। तो तब क्या हुआ, in nineteen thirty three Nazis came into power in Germany. तो जर्मनी के अंदर जो नाजीज हैं वो पावर में आ गए, शक्ति में आ जाते हैं। तो जो अल्बर्ट आइंस्टीन हैं, he moved to, he shift, he was shifted to U S, वो यू एस चले जाते हैं। और जो अमेरिकन साइंटिस्ट हैं, they were in uproar when they heard about something. और ये समथिंग क्या था? अमेरिकी जो फिजिसिस्ट थे, भौतिक शास्त्री आप कह सकते हैं, वो अचंभित थे, परेशान थे जब उन्हें पता चला कि बर्लिन में, यानी कि नाइनटीन थर्टी थ्री में जब नाजीज जर्मनी में पावर में आए थे, उसके बाद अल्बर्ट आइंस्टाइन यू एस चले गए थे। और उसके पांच साल बाद जब अमेरिकन फिजिसिस्ट हैं उनको परेशानी का सामना करना पड़ा जब उन्हें यह पता चला कि बर्लिन में न्यूक्लियर फ्यूजन किया गया है। न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन, नाभिकीय खंडन, नाभिकीय विखंडन की जो ये आपकी कहें रिएक्शंस होती हैं, तो वो बर्लिन में किया गया। और उसके बाद में एक अल्बर्ट आइंस्टीन के फ्रेंड थे, उन्होंने कंपेल किया, बहुत ज्यादा इनके ऊपर जोर डाला, और जोर डालने के बाद में Albert Einstein wrote a letter to the then president of America, U S के जो प्रेसिडेंट थे उनको एक लेटर लिखा, और वो लेटर लिखा अगस्त टू नाइनटीन थर्टी नाइन को, दो अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को अमेरिका के राष्ट्रपति रूजवेल्ट, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को उन्होंने लेटर लिखा था। और जो डिस्ट्रक्शन एटम बॉम्ब कर सकते थे उनके डेंजर्स के बारे में फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट को अल्बर्ट आइंस्टीन ने पहले ही अवेयर किया था। लेकिन अमेरिका ने क्या किया, इन नाइनटीन फोर्टी फाइव, उन्नीस सौ पैंतालीस में America, U S you can say, dropped two atom bombs दो एटम बम गिराए गए थे, हिरोशिमा और नागासाकी जो क्षेत्र हैं इनके ऊपर नाइनटीन फोर्टी फाइव में अमेरिका ने ये बॉम्ब गिराए थे, उससे बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था और Albert Einstein was very much और you can say deeply shaken due to the destruction. जो विनाश हुआ उसकी वजह से वो बहुत ज्यादा हिल गए थे, बहुत ज्यादा अल्बर्ट आइंस्टीन दुखी हुए थे। उसके बाद में he took a decision, he wrote a letter to the United Nations. United Nations के अंदर जो नेशंस आते थे, राष्ट्र आते थे, यूनाइटेड नेशंस की बात की जाए तो वहां उन्होंने लेटर लिखा और he requested to form a world government, कि कोई ऐसी संस्था होनी चाहिए जो विश्व की सरकार के रूप में काम करे, जो इस तरीके के विध्वंसक और विनाशक दृश्य भविष्य में ना देखने पड़े। उसके बाद में ही इन्वॉल्व्ड इन पॉलिटिक्स, और उन्होंने पॉलिटिक्स में आकर कोई ये नहीं कि कोई पद या मान सम्मान ऐसे अपने लिए कुछ कमाने की सोची हो। He worked only and only for peace and democracy, केवल शांति और लोकतंत्र के क्षेत्र में बढ़ावा करने के लिए, बढ़ावा दिलाने के लिए उन्होंने काम किया। और लास्ट में बारी आती है that in nineteen fifty five, उन्नीस सौ पचपन में at the age of seventy six years, छिहत्तर साल की, in the age of seventy six years, छिहत्तर साल की उम्र में सन उन्नीस सौ पचपन में उनकी डेथ हो जाती है। लेकिन जब उनकी डेथ होती है तो he was considered a visionary and a world citizen. किसी एक देश का उनको नागरिक नहीं माना गया, उनको एक कहें कि जो भविष्य की सटीक जानकारी और आप कहें घोषणा करने वाला व्यक्ति और पूरे विश्व का नागरिक कहकर उन्हें बुलाया गया, और ये उनके लिए बहुत बड़े सम्मान की जो है बात थी। एक बार जो इंसिडेंट्स हैं उनको दोबारा से रिपीट कर देते हैं। देखिए, वायलिन अल्बर्ट आइंस्टीन ने बजाना सीखा सिक्स इयर्स की एज में। उन्होंने स्कूल, म्यूनिक जो स्कूल है, हाई स्कूल, वहां से पास किया और वो स्कूल उन्होंने लेफ्ट किया, छोड़ा फिफ्टीन इयर्स की एज में। ग्रेजुएशन उन्होंने ज्यूरिख यूनिवर्सिटी स्विट्जरलैंड से की और वहां उनकी मुलाकात एक सर्बिया की लड़की मिलेवा मैरिक से हो जाती है। तो उन्होंने ग्रेजुएशन अपनी पास की, सन था नाइनटीन हंड्रेड, उन्नीस सौ में, जब वो इक्कीस साल के थे, इक्कीस इयर्स ओल्ड।
उसके बाद में फर्स्ट उनकी जॉब उन्नीस सौ दो में लगी, बर्न नामक जगह पे लगी, पेटेंट ऑफिस में लगी, और उनकी जॉब थी, उनका जो पद था, डेजिग्नेशन था, वो था टेक्निकल एक्सपर्ट। टेक्निकल एक्सपर्ट की जॉब पेटेंट ऑफिस में बर्न में उन्नीस सौ दो में फर्स्ट जॉब उनकी ये लगी थी। मिलेवा मैरिक के साथ उनकी मैरिज हुई उन्नीस सौ तीन में, नाइनटीन हंड्रेड थ्री में। फिर स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी उन्होंने दी उन्नीस सौ पांच में, नाइनटीन हंड्रेड फाइव में, और जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी उन्होंने दी, पब्लिश की नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टीन में, उन्नीस सौ पंद्रह में। फिर मिलेवा मैरिक के साथ में उनका जो है डिवोर्स हो जाता है उन्नीस सौ उन्नीस में, और नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स उनको मिलता है नाइनटीन ट्वेंटी वन में, सन उन्नीस सौ इक्कीस में। उन्नीस सौ तैंतीस में नाजी जो है जर्मनी में पावर में आ गए, तो वो यू एस चले जाते हैं। U S president Franklin D Roosevelt को उन्होंने अगस्त टू नाइनटीन थर्टी नाइन को, दो अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को लेटर लिखा था। एटम बॉम्ब जो हैं उनके डिस्ट्रक्शन की जो पावर थी उनके बारे में अवेयर किया था, और हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो बम गिराए गए थे अमेरिका ने जो गिराए थे नाइनटीन फोर्टी फाइव में गिराए थे, और नाइनटीन फिफ्टी फाइव में एल्बर्ट आइंस्टीन की डेथ हो जाती है, वो सेवेंटी सिक्स इयर्स के थे। इस बीच में आपको यह भी बतलाना चाहेंगे कि जब मिलेवा मैरिक के साथ में उनकी डिवोर्स हो गया था, तलाक हो गया था, उसके बाद में he was remarried, दोबारा से उनकी शादी की गई थी, दोबारा से उनकी शादी हुई थी, और दोबारा जो उनकी शादी हुई थी वो एल्सा से हुई थी। एल्बर्ट आइंस्टीन की सिस्टर जो हैं उनका नाम है माजा। एल्बर्ट आइंस्टीन की जो सिस्टर हैं, बहन है, उनका नाम Maja, M A J A, Maja है। और इनकी कजन सिस्टर थी एल्सा, उनके साथ उन्होंने दूसरी शादी की थी एल्सा के साथ में। एल्सा उनकी कजन सिस्टर थी। अब एल्सा और एल्बर्ट आइंस्टीन क्योंकि कजन्स थे, कजन्स किस तरीके से थे कि अल्बर्ट आइंस्टीन और एल्सा की जो मदर्स थी, दोनों की जो माएं थी, माताएं थी, वो बहनें थी। Their mothers were sisters. और इन दोनों के जो फादर्स थे दे वर कजन्स, वो एक दूसरे के कजन्स थे। तो इस तरीके से ये भी कजन्स थे, अल्बर्ट आइंस्टीन भी और एल्सा भी। तो सेकंड जो मैरिज है अल्बर्ट आइंस्टीन की वो एल्सा के साथ में हुई, और इनकी जो सिस्टर है उसका नाम माजा है। तो ये सारी इंफॉर्मेशंस हैं, एमसीक्यूज आपके साथ डिस्कस करते हैं। एक और वॉल्यूम एमसीक्यूज की आएगी, उसको भी आप देखना ना भूलें। चलिए एमसीक्यूज डिस्कस करते हैं। Question number one, when was Albert Einstein born? Albert Einstein का जन्म कब हुआ? A March fourteen eighteen seventy nine, B April fourteen eighteen seventy nine, C January thirteen eighteen ninety, D June fourteen eighteen ninety four. कुछ भी ये चॉइसेस हो सकती हैं। करेक्ट आंसर है A March fourteen eighteen seventy nine, चौदह मार्च अठारह सौ उनासी। What was the name of Einstein's sister? Albert Einstein की बहन का क्या नाम था? अभी बतलाया था। A Maggie, B Alice, C Maja, D Milly. उनकी सिस्टर का नाम था Maja, M A J A. What did Einstein begin to play? Albert Einstein ने कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना शुरू किया? A tabla, B harmonium, C guitar, D choice है वो करेक्ट है आपकी violin. In which city was Albert Einstein born? Albert Einstein का जन्म कहां हुआ था? A Ulm, B Bombay, C Hisar, D all of the above. आपका आंसर होगा German city of Ulm, Germany में हुआ, जर्मन सिटी ऑफ उल्म में उनका बर्थ हुआ। In which country was Albert Einstein born? कौन से देश में जन्म हुआ? A America, B Japan, C Germany, D Russia. तो कंट्री के हिसाब से पूछा तो जर्मनी, सिटी पूछा तो German city of Ulm. Who did Einstein marry with? Albert Einstein ने किसके साथ मैरिज की, शादी की? A Marie, B George, C Mileva Maric, D Nancy. Answer हो गया C Mileva Maric, M I L E V A Mileva, M A R I C Maric. Which country did Mileva Maric belong to? She was a young Serb, young Serb थी, तो सर्बिया कंट्री की वो रहने वाली थी। चॉइसेस हैं A America, B Serbia, C England, D आपका है यू एस ए। तो आपका मिलेवा मैरिक कौन से देश की, कौन सी कंट्री की रहने वाली थी? आपका आंसर होगा B Serbia. What problem did develop in Albert when he learn to speak? बड़ा लेट बोलना शुरू किया, जब बोलना शुरू किया तो क्या problem I? A utter twice, B utter thrice, C unable to speak properly, D none. तो आपका आंसर होगा ए अटर ट्वाइस। एक ही वर्ड को दो बार दोहराने की उनको आदत पड़ गई। When did Einstein die? Albert Einstein की मृत्यु कब हुई, कौन से सन में हुई? नेक्स्ट क्वेश्चन है किस एज में उनकी डेथ हुई, तो किस ईयर में हुई? A nineteen fifty seven, B nineteen fifty five, C nineteen sixty, D nineteen seventy two. आपका आंसर होगा बी नाइनटीन फिफ्टी फाइव। कौन सी एज में उनकी डेथ हुई? चॉइसेस हैं सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी, सिक्सटी फाइव, sixty. तो आपका आंसर होगा ए सेवेंटी सिक्स। छिहत्तर साल की एज में उनकी डेथ हुई, उन्नीस सौ पचपन में उनकी डेथ हुई। और क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। देखिए, when did Einstein get the Nobel Prize in physics? Physics के क्षेत्र में उनको नोबेल प्राइज मिला था। नोबेल प्राइज जो मिला था फिजिक्स के फील्ड में मिला था और नाइनटीन ट्वेंटी वन में मिला था। चॉइसेस हैं A nineteen twenty six, nineteen twenty one, nineteen twenty और नाइनटीन फोर्टी फाइव। तो करेक्ट आंसर है बी नाइनटीन ट्वेंटी वन। उन्नीस सौ इक्कीस में नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स उनको मिला था। When did Einstein divorce Mileva Maric? Mileva Maric के साथ उनका डिवोर्स कब हुआ? A nineteen forty five, B nineteen nineteen, C nineteen thirty five, D nineteen twenty two. तो आंसर होगा मिलेवा मैरिक के साथ डिवोर्स हुआ नाइनटीन नाइनटीन में, सन उन्नीस सौ उन्नीस में। What did the playmates call Einstein? जो साथ खेलने वाले बच्चे हैं अल्बर्ट आइंस्टीन को क्या कहकर बुलाते थे? A brother boring, B small kid, C both and B D none. Answer होगा प्लेमेट्स बुलाते थे brother boring. In which year Albert was married with Mileva? Mileva Maric के साथ उनकी जो मैरिज है वो कब हुई, कौन से साल में हुई? A nineteen zero seven, B nineteen zero three, C nineteen hundred, D nineteen eighteen. तो आंसर होगा बी नाइनटीन जीरो थ्री में उनकी Nineteen zero three में मिलेवा मैरिक के साथ उनकी मैरिज हुई थी। At what age did Einstein learn to play violin? कितने साल की एज में अल्बर्ट आइंस्टीन ने वायलिन बजाना सीखा? A ten years, B seven years, C six years, D twelve years. Answer होगा C six years. With whom did Einstein marry the second time? Second time उनकी जो मैरिज है अपनी कजन एल्सा के साथ हुई थी। चॉइसेस हैं A Mileva, B Millie, C Nancy, D Elsa. ये उनकी कजन थी। Which type of toys did Einstein love specially? किस तरीके के खिलौने अल्बर्ट आइंस्टीन को पसंद थे? A football, B hockey, C badminton, D correct answer है मैकेनिकल टॉयज, मशीनी खिलौने उनको पसंद थे। Which university did Albert Einstein get his degree from? आप कहें from which university did he get his degree? तो कौन सी यूनिवर्सिटी उन्होंने स्विट्जरलैंड में ज्वाइन की थी? वो थी Zurich University. A Oxford, B Delhi, C Bombay, D Zurich University. What is the invention of Einstein? Albert Einstein की सबसे बड़ी जो खोज थी, डिस्कवरी थी, इन्वेंशन थी, वो क्या थी? A three laws of motion, B special theory of relativity जो नाइनटीन हंड्रेड फाइव में आई थी, B neither A nor B और डी हो गया बोथ। करेक्ट आंसर होगा बी, नाइनटीन हंड्रेड फाइव में आई थी उनकी special theory of relativity. At what age did Albert Einstein leave the school? Albert Einstein ने स्कूल कब छोड़ा? ए टेन इयर्स में, B twenty years, C fifteen years, D thirty years. तो करेक्ट आंसर है स्कूल छोड़ा फिफ्टीन इयर्स में। In which subject was Albert Einstein much interested? देखिए लर्न करना है, much interested, A chemistry, B physics, C biology, D English. तो आंसर होगा बी फिजिक्स। लेकिन एक और क्वेश्चन बनता है, Albert Einstein was gifted in, answer क्या होगा? मैथमेटिक्स। ऐसे ही आप कहें अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी और एमसीक्यूज हैं जो वॉल्यूम टू में हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा साइड हो जाते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर मिलेगा और वॉल्यूम वन का जो लिंक है वॉल्यूम टू में और वॉल्यूम टू का लिंक है वॉल्यूम वन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। दोनों वीडियोस आपको देखनी है, तब कहीं जाकर आपके ये एमसीक्यूज कंप्लीट होंगे। नेक्स्ट वीडियो में आपके नेक्स्ट लेसन के एमसीक्यूज के साथ जल्द होगी मुलाकात। Thanks, have a nice day.